आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, क्वेश्चन दे रखा है कि एक 250 ओम प्रतिरोध के तार में दो एम्पियर की धारा प्रवाहित करने से ऊर्जा व्यय की दर ज्ञात कीजिए, ठीक है? यदि उपर्युक्त तार में ऊर्जा व्यय की दर 3600 वाट हो तो तार के सिरों का विभवांतर कितना होगा हमें बताना है, ठीक है बच्चों? तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं बच्चों कि एक हम यहाँ पे तार लेते हैं, ठीक है बच्चों, जिसका प्रतिरोध हम यहाँ पे हमें दे रखा है बच्चों कितना है, 250 ओम है, ठीक है। ये प्रतिरोध दे रखा है बच्चों 250 ओम, और इसमें धारा जो बह रही बच्चों कितनी एम्पियर की धारा बह रही है, आई बराबर यहाँ पे लिख लेते हैं बच्चों दो एम्पियर की धारा बह रही है, ठीक है। तो ऊर्जा व्यय की दर, ऊर्जा व्यय की दर ही क्या कहलाती है बच्चों, शक्ति कहलाती है। जो ऊर्जा व्यय की दर जो होती है ना बच्चों, ई बाई टी, ये होती ऊर्जा व्यय की दर, मतलब प्रति सेकंड जितनी ऊर्जा व्यय हो रही बच्चों वह शक्ति के बराबर होता है। इसका मतलब हमसे क्या पूछा जा रहा है बच्चों, शक्ति के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो अब शक्ति हम जानते हैं बच्चों, शक्ति के लिए जो फार्मूला होता है बच्चों वह होता है देखिए आई स्क्वायर इंटू आर, ठीक है। और हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, और हो सकता है बच्चों बी स्क्वायर बाई आर, ये भी शक्ति का फार्मूला है, राइट बच्चों। ये हम कैसे निकालते हैं बच्चों, एक शक्ति का फार्मूला और होता है बच्चों बी इंटू आई, ये सब हम निकालते हैं बच्चों ओम के नियम से। ओम का नियम जानते हो बच्चों, V equals to I into R, ठीक है। कोई भी वैल्यू पुट करके बच्चों हम क्या कर सकते हैं, इन वैल्यूज को अलग अलग तरीके से निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे हमें दे रखा है बच्चों प्रतिरोध और क्या दे रखा है धारा, तो शक्ति क्या हो जाएगी बच्चों, अब इसमें हम कौन सा फार्मूला उपयोग करेंगे, ये वाला, ठीक है, आई स्क्वायर इंटू आर, क्योंकि इसमें प्रतिरोध धारा दोनों दे रखी है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे P बराबर हो जाएगा बच्चों दो का स्क्वायर चार, और R हमें दे रखा है बच्चों कितना, 250, ठीक है। और शक्ति का मात्रक हम जानते हैं बच्चों वाट होता है, तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे बच्चों एक हजार वाट, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया बच्चों आंसर, ठीक है। एक हजार वाट हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, शक्ति हो जाएगी। अब ये तो पहला केस का था बच्चों, ठीक है। अब दूसरे केस में हमसे पूछ रहा है कि यदि उपर्युक्त तार में ऊर्जा व्यय की दर कितना है बच्चों, 3600 वाट हो, ठीक है, तो तार के सिरों के बीच विभवांतर कितना होगा। अब देखिए बच्चों यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या हम कह सकते हैं, अब ये तार है बच्चों, अब इस तार का जो प्रतिरोध होता है बच्चों वो तो नहीं परिवर्तित होगा, तार का प्रतिरोध तो वही रहने वाला है, ठीक है। परिपथ में हम क्या बदल सकते हैं बच्चों, धारा और विभवांतर इन सिरों के भी बदल सकते हैं, ठीक है, प्रतिरोध वही रहेगा बच्चों। तो द्वितीय स्थिति में अगर हम देखें बच्चों तो हम यहाँ पे फार्मूला लिखेंगे बच्चों, देखिए आर वही रहेगा बच्चों, यहाँ पे विभवांतर और धारा, देखिए अगर हम बात करें तो हमें पता है बच्चों, परिपथ भी बना लेते हैं, चलिए इसी परिपथ की बात कर रहे हैं बच्चों, जो परिपथ दिया हुआ है जिसका प्रतिरोध कितना है बच्चों यहाँ पे, जिसका प्रतिरोध है बच्चों यहाँ पे 250 ओम, ठीक है। प्रतिरोध देखिए जो परिपथ जो उपकरण है उस उपकरण का प्रतिरोध नहीं परिवर्तित होता बच्चों, किसी भी उपकरण का प्रतिरोध निश्चित होता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रतिरोध तो यही रहने वाला है बच्चों। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हम धारा और विभवांतर परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है। इस वाले में हम धारा कितनी दे रहे थे बच्चों, दो एम्पियर। इस वाले केस में हम क्या कर रहे हैं बच्चों, इस वाले केस में हम आ, हम विभवांतर की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो भी विभवांतर जो हमें निकालना है बच्चों, और आर तो यहाँ पे हमें दिया हुआ है, तो भी और आर के लिए अगर हम यहाँ पे शक्ति देखें बच्चों तो कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, वी स्क्वायर बाई आर. तो ये वी स्क्वायर बाई आर यहाँ पे लिखेंगे बच्चों, तो ये हो जाएगा हमारा पी, पी हमें दे रखा बच्चों, शक्ति दर कितनी है इस बार, छत्तीस सौ वाट है, ठीक है। तो ये हो जाएगा बच्चों छत्तीस सौ, ये हो जाएगी हमारी आ, क्या हो जाएगी बच्चों, ऊर्जा व्यय की दर है, और भी हमें निकालना है बच्चों आर यहाँ पे 250, ठीक है बच्चों। तिरिया गुणा कर लेते हैं इनका, तो हमें मिलेगा बच्चों यहाँ पे आ, क्या हो जाएगा बच्चों, छत्तीस इंटू छत्तीस सौ है बच्चों, इंटू क्या हो जाएगा 250 भी स्क्वायर, ठीक है बच्चों। इसको सरल तरीके से और कैसे लिख सकते हैं बच्चों, यहाँ पे यहाँ पे हम लिख सकते हैं बच्चों आ, ऐसा करते हैं बच्चों यहाँ पे कि देखिए अब इसको देखिए मान लेते हैं ये अंडर रूट में, ठीक है। तो क्या इसे हम लिख सकते हैं बच्चों 36, अब देखिए इसको हम अलग अलग भी कर लेते हैं बच्चों, 36 गुणा 25 गुणा, अब देखिए ये 100 गुणा 10, ऐसा लिख सकते हैं बच्चों। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे हमें 36 का वर्गमूल पता होता है बच्चों, 25 का पता होता है, 100 का पता होता है, ठीक है। 36 का 6 हो जाएगा, 25 का 5 हो जाएगा, ठीक है, और 100 का 10 हो जाएगा बच्चों, और ये अंडर रूट दस, अंडर रूट दस का भी मान हमें याद होता है बच्चों, कितना होता है, यह होता है तीन दशमलव एक छः, ठीक है बच्चों। छः पंजे तीस और एक जीरो इंटू क्या हो जाएगा बच्चों, तीन दशमलव एक छः बराबर बी, ठीक है। अगर इसमें हम बच्चों किसका गुणा कर देते हैं तीन सौ का, तो हमें वैल्यू क्या मिलती है बच्चों, ये मिलेगी हमें नौ सौ अड़तालीस, ठीक है बच्चों। ये लगभग जो मान है नौ सौ अड़तालीस दशमलव छः वोल्ट मिलेगा, ठीक है। तो इनके बीच जो विभवांतर हो जाएगा बच्चों नौ सौ अड़तालीस, ठीक है, दशमलव छः वोल्ट होगा। तो ये हमारा है बच्चों यहाँ पे answer, okay. So thank you students.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।